नमस्कार बहुत स्वागत था आपका बिहारी निउज में मैं हूँ आपके साथ अभे विशाल कोरोना महामारी ने पूरे विश्ट को तबाह करके रख दिया है बिटेन ने तो एक बार फिर लॉक्टाउन की घोसना कर दी है वही नए साल में भारत में कोरोना से बचाओ के लिए दो वैक्सिन को अपास्त इस्तिमाल की मंजूरी मिल गई है भारत सरकार ने कोरोना के लिए दो वैक्सिन भारत बायोटेक द्वारा निर्मित को वैक्सिन और सिरम इंस्टिट के द्वारा बनाया गया कोवी सील्ड को अपात इस्तमाल के लिए मंजूरी भी है कई राज्यों में टीका करन का ड्राइ रन भी सुरू हो गया है उम्मिद की जा रही है कि जल्द ही लोगों के लिए वैक्सिन उपलब्ध हो जाएंगे अब ऐसे में लोगों के मन में वैक्सिन को लेकर कई सवाल उठने लगे है सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या वैक्सिन लेने का बाद करोना वाइरस से संक्रमित होने का खत्रा टल जाएगा वैक्सिनेशन का बाद करोना का खत्रा होगा या नहीं इसके बारे में पूरी तरह से पुष्टी नहीं की जा सकती है लेकिन हेल्थ विसेसग्यों के मुताविक दोबारा संग्रमन का जोकिम बहुत कम हो जाएगा हाला कि अगर किसी व्यक्ति को वैक्सिन लेने के बाद भी कुरोना हो जाता है तो इसका प्रभाव सरीर पर उतना गंभीर नहीं होगा साथ ही उनकी माने तो COVID-19 के कारण लोगों में नीमोनिया का लक्षन नहीं होता है यहां तक की मौत का खत्रा भी कम होगा लोगों के मन में एक और सवाल चल रहा है कि वैक्सिन कितने दिनों में मिलना सुरू हो जाएगा एक्सपर्ट्स की माने तो अगले 15 दिनों के अंदर लोगों को वैक्सिन लगने सुरू हो जाएगे चरन बद तरीके से अगले कुछ दिनों में टीका लगाने का काम किया जाएगा माना जा रहा है कि अभी बच्चों और गर्वती महिलाओं को सुरुवात में टीका नहीं लगाये जाएगा बच्चों को इसलिए कोरोना का टीका नहीं लगाये जाएगा क्योंकि भी सिसग्यों का कहना है कि इन टीकों का ट्राइल 18 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों पर हुआ था चरणबद तरीके से टीका करन के दोरान सबसे पहले प्रात्मिक्ता नगर निगम के लोगों को दी जाएगी इसके बाद दूसरे नमबर पर प्रशासनिक लोग, फिट डॉक्टर्स और मेडिकल सेवा से जुर्य लोगों को पहले टीका लगाये जाएगा बता दें कि ये सभी लोग इस वैस्विक महामारी से लरने के लिए फ्रेंट लाइन पर रहकर काम कर रहे हैं इसके अलावा पचास साल से अधिक उम्र के लोगों और बिमार व्यक्तियों को भी पहले वैक्सिन दिया जाएगा लोग ये अभी सूच रहे हैं कि क्या वैक्सिन लगवाने के बाद भी मास्क लगाना होगा विशे सग्यों का मानना है कि वैक्सिनेशन के बाद लोगों के सरीड में रोग प्रतिरुद्रग छमता विक्सित होगी ताकि वो कुरोना वाइरस का सामना कर सकें हलां कि वैक्सिन लेने के बाद भी लोगों को साउधानी बरतनी होगी और मास्क भी लगाना होगा एक सवाल यह भी है कि क्या सभी लोगों को ठीका लेना नहीं मारे है आपको बता दें कि COVID-19 के लिए वैक्सिनेशन स्वैच्छीक है यानि आपकी मर्जी है आपको वैक्सिन लेना है या नहीं लेकिन सलाह दी जाती है कि खुद को महामारी से बचाने के लिए COVID-19 वैक्सिन को लगवाएं और इसका सैडिूल पूरा करें ऐसा करने से आप महामारी को फैलने से रोकने में योगदान कर सकेंगे तो हम उम्मेद करते हैं कि कोरोना वैक्सिन से जुड़ी आपके सारे सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे अगर अब भी आपके मुन में कोई सवाल है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में अपने सवाल पूछ सकते हैं तो अभी के लिए बस इतना ही बिहार की हर ख़बरों सरूबरू रहने के लिए देखते रिए बिहारी न्यूज धन्यवाद